पूरा देश हमारे शहीदों की शहादत में आज गमगीन है काश्मीर घाटी में होए आतन की हमले के बाद पूरे देश में आक्रोश व्यावत है सब बदला चाहते हैं हिंदुस्तान की आवाम बदला चाहती है सरकार से अपील कर रही है देश की जंता से अपील कर रही है एक जूट होकर पूरा देश खड़ा है और विशलेशन का दोर भी जारी है इसी कड़ी में आज हमारे साथ वरिष्ट पत्रकार प्रकाश हिंदुस्तानी जी मौजूद है उनके विशलेशन पर चर्चा करेंगे क्या कहना है उनका इस पूरे परिप्रेक्श को लेकर सर बहुत-बहुत स्वागत है आपका शुक्रिया कापिल जी सर प्रकाश हिंदुस्तानी जैसा कि आपका नाम है और वैसे ही आपका विशलेशन का जो प्रकाश है पूरे हिंदुस्तान तक हमेशा फैलता रहा है सर इस तरह की जो स्थितियां है आपने कभी काफी लंबा समय आपने बिताया है पत्रकारिता जगत में आपका अनुभा हु रहा है आपने विश्टेशन किया ऐसी कई सिद्यों का इस बार सर्थ क्या कहता है आपका विश्टेशन देखे कपिल जी की अभी जो हालात हैं ऐसाने कि यहालात पहली बार हुए है यह बात जरूर है कि इस बार जो हमला हुआ उसमें हमारे चुमाली सीर्पीप के जवान शहीद हुए लेकिन आतक की ऐसी गतिविदियां पहले होती रही है 2001 में एक मंत्री डार एरपोर्ट आ रहे थे तो स्रीन अगर हवाई अड़े पर हमला हुआ और एक हत्यारों से भरी गाली हवाई अड़े पे घुसने की कोशिश की और से उड़ा दिया गया था उस गाली को रोग दिया गया था एक और वारदा थोए थी जब जम्मू कश्मीर की विधान सवा का सत्र चल रहा था और आर्मी की पोशाक पेहन कर कुछ आतंकी गाली लेकर घुस आए इस फुर्टक पधातों का और उन्होंने गोलिया चलाते हुए दरवादा तोड़ते हुए अंडर घुस गया विधान सवाभावन के परिसर में पांच सैनिक और दूसरे बीस अन्य लोग इसरे 25 लोग वहां शहीद हुए थे एक और वहा हाथसा देखा रहा है अतीत में तो आतंकी गतिवतियां थी देश की सबसे बड़ी पंचायत लोकतंत्र का मंदिर हमारी संसत पर आतंकी हमला को और हमारे संसतों को किसी तरह बचक कर निकलना पड़ा हमारे कई जवान सुरक्षा कर्मी वहां शहीद हुए उस वक्त जो उबाल था वह भी बहुत बड़ा था यह उबाल भी बहुत बड़ा है लेकिन भारत सरकार ने इस पार जो कारवाई की है वो कई कई मायने में महत्पुर्ण है पहली बात तो यह कि भा नाच पाक परस नेताओं की सुरक्षा हटा ली है दूसरी बात सी आर पी अपने पहली बार ट्वीट करके कहा है कि न हम भूलेंगे न माफ करेंगे तीसरी बात प्रधान मंतरी नरेनर मोदी ने खुद कहा कि सेना सही वक्त आने पर बदला लेगी और छे बार पिछले तीन पक रिस्पॉंस मिला है इस बार एक और चोथा काम हुआ कि भारत ने पाकिस्तान को मोस्ट फेवर्ड कंट्री का दर्जा हटा दिया है 1996 से पाकिस्तान हमारा most favorite करती था अब वो नहीं है आज की खबर यह है कि भारत ने पाकिस्तान से आने वाले सामान पर 200 प्रतीशत ड्यूटी लगा दिये मतलब अगर 100 रुपे का सामान देख तो 200 रुपे उस प्रती ड्यूटी लगेगी पाकिस्तान इससे बोखला आएगा या फिर खोखला इसको करने की कोशिश की जाएगा पाकिस्तान बोखला रहा है पाकिस्तान के टीवी चैनल लगातार पांस दिनों से हंगामा किये हुए है और भद्दे भद्दे प्रोग्राम दिखा रहे हैं वो उनके तुलना में हमारे भारती चैनल बहुत संतुलित हैं और निश्पक्ष कहे जा सकते हैं पाकिस्तान के नेता बहुत सारी बातें बकवास किये जा रहे हैं बयान बाजी कर रहे हैं तो हाला बहुत पाकिस्तान बहुत ज़्यादा खत्रे में है कि पाकिस्तान के साथ बात यहां कि जब भी कुछ इसके साथ होता है तो वो किसी देश की द्मदबा के किसी देश की शरण में चला जाता है अभी वो पूरी तरह चीन की शरण में है अमेरिका में ट्रम सरकार उसे थोड़ा डख का दे चुकी है उतना प्रोस्तान नहीं दे रहे है तो चीन की शरण में पूरी तरह है दूसरी बाती है कि हम अभी तक यह ग liberti कर रहे हैं पाकिस्तान को अपना मुख्य शत्रू मान रहे हैं हमारा मुख्य शत्रू पाकिस्तान नहीं चीन है क्योंकि चीन वे सारे काम कर रहा है जिससे भारत का विकास रुके भारत के सेना का मनुबल गिरे जैसे मसूद अजहर कोहिल ने जो कुख्यात आतंकवादी है भारत सरकार इ आतंकवादी घोषित किया जाए उसकी गरिफ्तारी की जाए भारत के हवाले किया जाए लेकिन चीन उस बात को रुखे हुए और चीन कह रहा है चीन का ने अपने वीटो पावर का उप्यूग किया और हम और सही तो राश्रों से खतरनाक आतंकवादी घोषित नहीं कर पार पाकिस्तान के मंत्री पाकिस्तान के नेता और आर्मी आतंक वादियों को खुला समर्थन दे रहे हैं इस बात को सबी लोग जानते ही है यह सरकार के हमने बात की और पहला जो पहले ही भी आपने बता ही आपने बाते बाते जनता जो है हमारी आम जनता अवाम जो है हमारी कहीं कि नहीं भावुकता में आकर आक्रोशित होकर वो सिफ यह चाहती है कि सीधार्टे किया जा अब बदला लेने के लिए जो और बदले की आँख देश में भबग रही हैं क्या लगता है आपको ऐसे में अब क्योंकि जैसे आपने बता कि प्रधान मंत्री भी छे बार चौनो ज़ो ती रहे चुके हैं कि कोई न गएक्शन जरूर लिया जाएगा लेकिन हर वार ऐसा होता है ऐसा जंता अभी मानना है कि अब वारता नहीं की आप शान्ती की बात नकी जाए अब सिर्वार किया जाए देखिए युद्ध जो होता है वो क्रिकेट मेश नहीं होता कि उधर से पचास ओर फैके इदर से पचास ओर फैके कोई एक टीम जीती है कोई एक टीम हारी युद्ध जब युद्ध होता है तो उसके विश्व विश्व भी आपी परिनाम होत भारत के सेना दुनिया की सबसे शक्तिशाली सेनाओं में से है और 1971 में हम पाकिस्तान को निसना बूत कर चुके हैं लेकिन अंतराश्टे दबाओं में हमने एक लाग करीब एक लाग सेनिकों को वापस छोल दिया था अभी पाकिस्तान सबसे बड़ी तैयारी में यह है उसकी क पूरी दुनिया के देशों में जाकर यह कहें कि देखो भारत हम पर हमला करने वाला है भारत हम पर हमला करने वाला है दूसरी बात पाकिस्तान कह रहे हैं और भारत के पास तो पाकिस्तान से ज्यादा हतियार है हर तरह के हतियार है तो अगर भारत हमला करेगा तो पाकिस्त प्रतिरोथ कर सकता है अब सारी लडाई सारी चिंता इस बात पर है कि भारत सीमित हमला करना चाहता है भारत पूरे पाकिस्तान को तहस नहस करना नहीं चाहता है इतना समय नहीं है क्योंकि पाकिस्तान तबाह होगा अगर हम परमानुबं फोलते हैं पाकिस्तान परमानुबं पूरी दुनिया को भुगतना पड़ेगा यह नहीं हो सकता कि पर्मानु भारत में फूटे और उसके वीकरण के वल भारत में ही हो आसपास के देशों में भी वह वीकरण पर्मानु वीकरण होगा और लोग मरेंगे बीमारियां होगी आने वाली कई नसलें अपंग पैदा हो इसकार पर्मानु भारत की देखते हैं तो इंतराश्टी बिरादरी में हम सब भे कहे जाएंगी तो हाँ हैं अब सारी चिंता यह जो सूत्र मदाथे कि सारी तैयارी भारत की है कि हम सीमित शत्र में हमला करें हो सकता है पाक आक्युपाइट कश्मीर में हमला करें पी-व के म कर दें और वापस आजा तो युद्ध होगा तो सीमित होगा युद्ध का विकल्प युद्ध ही होता है चाहे चोटा युद्ध हो महा युद्ध हो या विश्व युद्ध हो तो खत्रे बहुत ज्यादा है कि दुनिया के कई देश भारत के साथ हैं अगर युद्ध हुआ तो वो देश भारत के साथ आ सकते हैं खत्रे उसके बहुत ज्यादा है और और हो सकता है सरजन्दी बाजी में अगर कोई निड़े लिया जाए कोई ऐसा एक्शन लिया जाए जिसा जन्ता चाहती है तो करने के इसके तुछ करें नाम हो दूसरे देश हमारे खिलाब देखिए सरकारी जो फैसले लेती है जल्दबाजी में नहीं करती है सरकार फैसले लेती है इमोशन में बहे के नहीं लेती है सरकार फैसले लेती है तत्थियों के आधार पर और सरकार के वाली इस आधार पर फैसले लेते हैं कि हमें नुकसान नहीं होना चाहिए हमारा हम पाकिस्तान को नुक्सान पोचाना चाहते हैं आतंकवादियों को नश्ड करना चाहते हैं लेकिन हमारी कोशिश यह है कि हमारे एक भी सैनिक ना मरे एक भी सैनिक को जानना गवानी पड़े एक भी सैनिक शहिद नहों सारी कोशिश जहां है और इसलिए इस तरकी बात है दूसरी बात यह क और विकलबों पर भी सरकार विचार कर रही है अभी सिंदू जल बट वारा है भारत की नदियों से जो पानी बह के पाकिस्तान जाता है हमारा जो समझोथा हुआ था अजादी के वक्त उस व क्यो समझोथे क मैं भारत कई नदियों का 80% पानी तकék HEY पाकिस्तान को दे रहा है ह यह लडाई केबल सीमा नहीं लड़ रही जाएगी. यह लड़ाई घर-घर में लड़ी जाएगी घर आदमी के मन में लड़ी जाएगी. तो टक्नीक बहुत बदल गई है. ये सब चीज़ों. पर्माणू बं फेट देना ही इसका विकल पनी ही. ऑपने खिलोना नहीं है, कि दीवाली-का सुदली अपने आपने फटाका फ практи तिया उसके परिणामस सेकड़ों साल तक उसके दुष परिणाम सेकड़ों साल तक उसके दूश्ड़िनाम आते हैं चाहे वह फोड़े या हम फोड़े सर इस वक्त जो माहूल बना हुआ है देश में और कहीं नगे एक सकारात्मक दिंदू भी निकल के आया है हम जब लोगों से बिलते हैं लोगों के बीच हम गए और आपने भी अनुगों किया होगा आज कोई कांग्रेस और बीजेपी की बात नहीं कर रहा है अज सब एक पर हरा सो थे और पांड़ पांच थे तब उनके पॉलोसी किसी देश ने कहा कि हम हमुला ना करके पूरे हस्तिनापुर पे कब्जा कर लेंगे तब युदिष्ठिर की तरफ से बयान गया युदिश्री की तरफ से संदेश गया कि आप हमें सो और पांच मन गिनी हम एक सो पांच है और अगर आप आए हस्तिनाइकपुर की तरफ निगार डाली तो हम एक सो पांच मिलकर आपको तबाह करतें वही बात अभी है पहले जब भारती जनसंग थी और 1971 में युद्ध हुआ था तब जनसंग के नेताओं ने इसी तरह के बयान दिये थे कि इंदिरा गांधी जो भी करेंगी हम उनके साथ हैं हम एक हैं बहले यह हमारी अंतरी में विवस्ता है हमारे घर की विवस्ता है कि राजनितिक विवाद हों मदभेद हों लेकिन ऐसे संकट की घड़ी में जब कोई भी संकट आता है देश पर तो सारे लोग एक होते हैं कोई भेद भाव किसी बहुत आज भी लोगसभा चुनाओं को लेकर काफी सोशल मेडिया पर ऐसे मैसेजिस परवर्ड किये जा रहा है सब की अगर मोदी सरकार सर्जी बेंस्ट्राइब टू करती है तो हम उनके साथ हैं और पूरा संबहुत से सरकार आजाएगी क्या लगता है आपको किस तरह देखते हैं इसको देखिए स सरकार जो फैसला करती है जो प्रधान मंत्री की कुर्सी पर वेक्ति बैठता है तो वो इतने वो केवल अपने फायदे के लिए नहीं फैस्ट होचता है वो देश के फायदे की बास सोचेगा और स्वमीधान ने उसे जो अधिकार दिये हैं हमारे कानून ने सुप्रिम कोर् होता है देश का फैसला होता है तो पूरा देश एकमत होगा और अभी युद्ध किया जाए या ना किया जाए किस सीमा पर किया जाए किस कितने इस्तर पर किया जाए इस्तर पर विचार हो रहा है और हो भी रहा होगा हमेशा होता रहता है प्रतिरक्षा की कोशिचे भी होत हो पाई है जिसे भी आपने बता है कि उनेस सो इकोटर में लगभाग एक लाग सीनिकोंने सरेंडर किया था हमारी सेना क्या रगज़ के तो पाकिस्तान यहीं तो जानता है कि अगर आमने सामने का वह युद्ध करता है तो वह हमेशा उसको दोचटाई हे हैं दूस्तानने मु उसके सामने बहुत चोटा पिद्दी सा देश है पाकिस्तान भारत से नहीं रल सकता इसलिए वो च्छद में उद्ध कर रहा है इसलिए वो आतंकवादियों को पना दे रहा है आतंकवादियों के सहारे भारत में असिरता करना चाहता है कश्मिर में लगा वादियों को बढ़ावा दे रहा क्योंकि अगर वो चाहे उसे यह बार Metropolitan पता कि भारत से वो नहीं नहीं पड़ सकता दूसरा कारानी है कि भारत से नहीं नहीं पड़ सकता हूँ चीन की गोद में जाकर बेट गया चीन चीन वहाँ पर सडके बना रहा है चीन बान बना रहा है चीन एरपोर्ट बना रहा है क्योंकि चीन को पाकिस्तान एक पिट्टू देश लगता है उसे लगता है चीन भारत को घेरना चाहता है सब तरफ से इसलिए चीन एक तरफ पाकिस्तान को पटा रहा, एक तरफ स्री लंका को पटा रहा, उदर डक्षिनल माल्दियू तक संसाधन जुटा रहा, तो चीन ने अपने आर्थिक द्वार्ज खोल दिये, आर्थिक जो अपने कोशा लेके गेट हैं, वो खोल दिये हैं, और अर्वो का इन्वेस्टमेंट वो कर रहा है हमारे आसपास के देशों में, छोटे छोटे देशों में, नेपाल में, स्री लंका में, स्री लंका में बड़े-बड़े बंदरगा बना रहा है चीन, पाकिस्तान में भी सी तरगे काम कर रहा है, तो वो यह बताना चाहता है कि पाकिस्त हैं आमने सामने रहती थी और अछिवार न से यूद्ध होटा था अब तो आप कही भी बैठकर कहींभी हमला कर सकते आप यहां बैठे बिटे किसी भी देश पर हमला कर सकते हैं तो दुनिया बदल चुकी है चीं के निगाएं हमारी के कुछ हिस्थे पे न का उनका हक है चीं का ये कहना है कि देखिए जब अंग्रेज भारत छोड़ कर गए तब बहुसता इलाका नो मेंस लेंड था, वहाँ कोई था ही नहीं, वो जब नक्षा बनाया गया कागस पर, जब आप एक कागस पर नक्षा बनाते हैं पेंड से, और वो कागस लाखों मुना बड़ा होता है, तो जहां लाइन खीची गई, आपको लगता कि यह लाइन कहा है, वो हजारों मील की लाइन हो जाती है, एक छोटी सी पेंड की लाइन, तो जो नो मेंस लेंड थी या जिस तरह की जगह थी, वहाँ चीन कहता है कि यहां पे तो कोई था ही नहीं, तो यह हमारा लाखा है, चीन का दावा करने का तरकी है कि यहां के लोगों की जिन्दगी हमारे जैसी है, वो हम जैसा खाते हैं, हम जैसे शकले में दिखते हैं, हम जैसे उर्के नाक नक्ष हैं, तो ये चीन का हिस्सा है, भारत करता है कि ये हमारा, तो ये संप्रभुता की लड़ाई अपनी चली आ रही है, चीन एक बार यूद्ध करने के बाद बहुत कुटिल तरीके से मैदान मे चीन कभी खुल कर हम लानी करता, चीन कभी सीमा पर आते हैं उसके जवान, तो वो गुली या नहीं चलाते हैं, उपस खड़े रहते हैं, बोर्ड लेके खड़े हो जाते हैं, होर्डिंग लेके खड़े हो जाते हैं, कि ये हमारी जमीन है, भारती सेनिक वापस जाओ, चीन जानता है कि अगर भारत से जगड़ा किया तो उसके नतीजे चीन को बहुत भारी पढ़ेंगे भारत बड़ी सेना है चीन की सेना भारत की सेना से तीन मुने से भी जादा बढ़ी है यह बता दू लेकिन चीन की सीमाय भी हमसे कई गुना बढ़ी है लेकिन चीन एक बनिया दे तो चीन अपना फायता है। इसे हिंदुस्तार में कही बार ऐसे निकले भी हैं, कई गांदुनल चलाए गए, चाइना की चीज़े इस्किमान के रहे हैं। जी हाँ, सैयुक्त राष्ट संग के और डव्यू टीयो के दवाव में आके इस तरह के समझोते भारत को करने पड़े, वरना हमें चीन का माल मंगाने की तुलना में हम ज़्यादा अच्छा माल भारत में बनाते हैं। सर, इस तरह की जब इस्तिती बनती है और इस बार भी यही दिखा जा रहा है कि सबसे पहले 370 हटाने की काफी बात की जाती है, आम जन्ता भी यही कहती है, और कई वरिष्ट सेना के जो अधिकारी हैं, जो पहले रहे चुके हैं सेना में, उनका भी यही मानना है कि 300 पर एक उच्छेदे पैंती से उस पर भी, लेकिन 370 हटाना, 370 बनी कैसे थी, जब कश्मीर का विला भारत में हो रहा हुआ, तब वहां के पंडितों ने कहा कि हमें, हमें विशेशा अधिकार चाहिए, तो कश्मीरी पंडितों के आधरे पर धरा 370 बनाई गई थी, ताकि उनकी सं पती सुरचित रहे, अब हालात बदल गए तो वही इसका विरोत करने कि इसको हटाए जाए, लेकिन कानून इतने तगड़े बनाए गए थी, कि 370 हटाने के लिए, समी धान में संशुदन किया जाए, लोग सभा में प्रस्ताव पास होगा, राज्य सभा में प्रस्ताव प ठान लेकि हमें खत्म करना है, और हमें सयुक्त राष्ट की कोई परवा नहीं करनी, हमें पूरी दुनिया की कोई परवा नहीं करनी, और समी धान में शंशुदन करे, तो जब सारी पार्टियां सरकार के साथ हैं, कोई भी सरकार, कोई भी पार्टी सरकार के प्रस्ताव का अविरोद नहीं करेगी ये बात तैमानी दूसरी बात यह है कि पाख अक्यूपाइट कश्मीर भारत का अभिन्नंग है इस बारे में हमारी संसद सर्वानुमती से मतलब लोग सभा राज्य सभा में सर्वानुमती से प्रस्ताव पहले ही पारित हो चुका है कि पाक अक्यूपाइट कश्मीर हमारा है अभी नंग है तो जिस तरह वह प्रस्ताव पारित हुआ इस तरह अगर 377 खत्म करें और भारत सरकार कहें कि जिस तरह इसराइल किसी की नहीं सुनता हम भी नहीं सुनते होगा सही उतरष्ट दुनिया जो करेंगी हम अपनी बात पर अड़ जाएं तो हो सकता है कि 377 खत्म कर सकें सर आपका जो विशलेशन है कहीं ने कहीं यही कहता है कि जितना आसान यहां से बेटकर चीजों चीज़ें लगती है जन्ता को इतनी कि वह आक्रोशिट है भावुक है तो स्वाभावी स्वाभावी के स्वाभावी के यह स्वाभावी की है क्योंकि गुस्ता लोगों के मन में गुस्ता आना स्वाभावी के आए दिन इस तर की वादाती होती कि हमारे सेनिकों की अत्या कर दी आती है चुपकर वार्ख होते हैं तो शांती प्रेश ऐसा नहीं करते हैं हमेशा ही देखा गया है कि आमने सामने की एगर लड़ाई है तो हिंदुस्तान हमेशा आग रहा है सब पिछले चार दिनों में लगभग हमारे पैतानीस जवान में शहीद हो चुके हैं इस तरह की और गतिविदिया आमने लगभग ऐसा बताया जारा है कि जारी है जनता को इस वक्त कि एक तो उनमात की कोई बात नहीं करनी चाहिए ऐसे में पाकिस्तान का सबसे पहरा लगश होता कि भारत में अंदर उनी अशांती फैले तो वो यह चाहता है कि ऐसे में सांपदाईगी दंगे फैल जाएं ताकि सरकार का जिहान उधर चला जाए तो पाकिस्तान परस्त लोग चाहते हैं कि यहां अशांती फैले तो सबसे पहले हमें यह मानना हुगा कि जो भारत के नागरिक हैं जो भी भारत में रहता है भारत का नागरी के चाहे कश्मीर में रहता हो चाहे मद्द्रदेश में रहता हो उसके सुरच्शा करना हमारा करता भी है तो अपने किसी भी सा जवान हैं उन्होंने भी दर्यादिनी दिखाई है कि जैसा पाकी तरफ से उनको धंकिया दी जा रही है तो आज भी CRPF के जवान इतना कुछ होने के बाद भी जन्दा के साथ खड़ें वहां की और उन्होंने शाहिद क्विटर पे एक हेल प्लाइन नमबर भी जारी किया है कि मैं कुछ दिनों पहले कश्मिर गया था तो वहां जितने भी चीजें होती है सेना और सेनिक बल जो दूसरे हैं CRPF आर्मी सबी लोग वहां अधिकांश यत्रिवतियां इस तरह जो सेना उनके अस्पताल चला रही है सेना बच्चों के स्कूल चला रही है तो बहुत सारे लेकिन उनको प्र मुंषर पूरा नहीं है वहां बार आती है बर्पारी होती है अदिए अब हाई कश्मीरियों को बर्पारी में वाईूसरा के वेमानओर बचाए सुरिक जगों बच पड़ा तो सेना नहीं हो तो कश्मीरियों का गाना मुश्किल हो मानते हैं ऐसा हमेशा चर्चा में रहता है मुझे लगता है कि इसका हल जो है स्यानिक हल के बजाए राजनितिक हल ज़रा ज़रूरी है तीन सो सब्तर उसका एक तरीका हो सकता है तो जब हमारे देश में इतने बड़े-बड़े कूटितिक पंडित और विद्वान हैं तो मैं सोचते होंगे कि किस तरह हल निकाला जाए कि साब भी मर जाए और लाटी न टूटे को कि हम हमेशा यह कोशिश करते हैं कि हमारे एक भी सैनिक की बली न चड़े किसी सैनिक को जान न दाविकावानी पड़े कोई शहीद न हो यह हमारी पहली कोशिश होती है क्योंकि हमारा एक सैनिक बहुत महत पूर्ण है हम वो यहां का नागरिक है यहां का बेटा है और सरकार भी बरसों बरस मेहनत करके उसे तयार करती है तरक्षा के लिए तो ऐसा नहीं कि सैनिक एक आम आद आम नागरिक के बराबर उसका महत बहु उठाए जाते हैं लेकिन जैसा कि आपका विशलेशन अभी कहता है कि कई ऐसी पड़ते होती हैं ऐसे इस तर होते जिन पर काम लगातार चलता रहता है हर चीज इतनी आसान नहीं होती जितने हमीं दिखाई दिती है और इस वक्त भी सुरक्षा अगेंसियों पर सवाल उठाए हमें कई बार लगता है कि पाकिस्तान में आतिंग की इंटरनेट का उफ्योग करते हैं कम्यूनिकेशन के लिए बंद कर देना चाहिए लेकिन यहीं इंटरनेट के लिए यही मॉबाइल फोन के कारण हम कई बड़े आतिंग को पकड़ने में काम्याब रहे हैं तो उनकी लो उसकी पकड़ने दिया देखे पिछले बीस साल में चार बड़ी वारदातें इस तरह की हुई हैं लेकिन सेकड़ों वारदातें होंगी जिनें रोका गया है तो वो प्रकाश में नहीं आती हमें पता नहीं चलता कि क्या बड़ी घटना हो जाती अगर तेखे पंद्रा अग जा रहा है कि 90 बतीशत लगबंग उस पर गने इन्यें ट्रेंड किया गया है एक जिला पूरी तरह आतंकवाद मुक्त हो चुका है तो करीब 300 आतंकवादियों का सफाया हो चुका है तो यह सवारे सुरक्षा बनों की और हमारी खुपिया एजेंसियों की काम्याबी है सर्चते अलते आपसे एक सवाल आपके विश्डेशन के अनुसारी करना चाहूंगा कि जो इस वर्ग की स्तितियां बनी हुई है केंडल मार्श निकालना या फिर पुदला जलाना आक्रोश व्यक्त करना रेलिया निकालना क्या लगता है आपको इससे कोई समाधान निकल कर लेगी कि वो कड़ी कारवाई करें तो पाकिस्तान वहां की जंता वहां की सरकार पर दवाब डाल सकती है कि भारत अगर उबल रहा है तो हम आतंकियों को सपोर्ट करना बन करें अलगावादी लोगों की मदद करना बन करें ये संदेश पाकिस्तान की अवां जंता सरकार त जाए कि हमारे सुरक्षा बल हमारी एक एक नागरीक हमारे यहां का एक नागरीक सहन साहीं नहीं फिए फ़रह। बिल्कुल जो जहां पर है लाम पर है वतन के काम पर है सर चलते चलते आप हमारे जो देश की जन्ता है जो अमरे युवा हैं उनके लिए क्या संदेश क्या प्रियों एक ही संदेशे की अफ़ाँ से साधान रहें और अफ़ाँ ना फैलाएं सोशल मीडिया पर आपके पास जो भी कंटेंट में आया है अगर आप उसके पुष्टी नहीं कर सकते हैं तो आप उसे फारवर्ड मत कीजिए आदी अफ़ाएं उड़ना बंद हो जाएंगी सर्फ बहुत बहुत शुक्रिया पर्माम चर्चा के लिए और हमारे युगाँ को भी सही मालगर्शन देने के लिए आपके विशलेशन के अनुसार तक शुक्रिया पर्माम चर्चा की इस पूरे माहोर को लेकर लगाता हम इस विशलेशन को और जो भी माहोर देश का बना हुआ है इस्तितियां बढ़ी है वो आप तक पहुचाएंगे अभी हमारी यही अपिन है कि पूरा देश एक जूख होकर खड़ा रहे शांती बना रखे और कोई नर कोई बड़ा कदम हमारे देश की सरकार की तरफ से जरूर उठा जाएगा फिलाने मेदी देड़ देश का पुष्ट हुचाएंगे